सुप्रीम कोट ने पुलिस का स्टडी में माफिया अतीक एहमत और उसके भाई अश्रफ की हत्या के मामले में यूपी सरकार से रिपोर्ट मांगी है कोट ने सरकार के धीले रवये पर नाराज़गी जताई और कहा हम जानना चाहते हैं कि जाँच में अब तक क्या हुआ मुकद में केसच चरन तक पहुचे हैं ऐसा कहते हुए कोट ने सरकार से स्टेटस रिपोर्ट मांगी सुप्रीम कोट ने यूपी सरकार से ये भी पूछा कि अतीक के दो नाबालिक बेटों को न्याएक हिरासत में क्यों रखा गया है अगर वो किसी अपराद में शामिल नहीं है तो उन्हें रिष्टेदारों को क्यों नहीं सौपा जा सकता माफिय अतीक एहमद और उसके भाई अश्रफ की प्रियागराज में गोली मार कर हत्या कर दी गई थी घटना 15 अप्रेल की है पुलिस कस्टडी में जब अतीक और अश्रफ को कॉलविन अस्पताल में मेडिकल चेकप के लिए लाया गया था तभी तीनों शूटर अरुन मौर्य लवलेश तिबारी और सनी सिंग ने ताबर तोड गोलियाँ चलाना शुरू कर दिया घटना में दोनों भाईयों की मौके पर मौत हो गई थी तीनों हमलवर पत्रकार बन कर पहले सही अस्पताल पहुँच गय थे इस घटना से दो दिन पहले अती का बेटा असद एनकाउंटर में मारा गया था इस मामले में अती का परिवार सुप्रीम कोर्ट पहुचा है बहान आईशा नूरी और वकील विशाल तिवारी ने याचिका में डबल मर्डर की जाच के लिए सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करते वे कहा कि ये सिर्फ हाई प्रोफाइल केस का मामला नहीं है ऐसी घटनाए जेल में भी हो रही है वो कौन लोग है जो ट्रैक करते हैं जेल से एक मिली भगत के जरिये काम किया जा रहा है इस पर यूपी सरकार के वकील ने कहा कि अतीक एहमद मामले में SIT चार्ज शीट दाखिल कर चुकी है मामले में तीन लोगों को आरूपी बनाया गया है सुप्रीम कोर्ट ने यूपी सरकार के मामले को टालने की मांग पर फटकार लगाई यूपी सरकार ने कहा कि हम मामले में याचिका पर विस्तरत जवाब दाखिल करेंगे सुप्रीम कोट ने कहा कि हमें बताएं कि इसको लेकर राष्ट्रिय मानावधिकार आयो के दिशा निर्देश क्या है एक याचिका करता वकील विशाल तिवारी ने कहा कि पुलिस पर भी आरोपल लगाए गए हैं लोगों का विश्वास बहाल करने की भी जरूरत है सुप्रीम कोट ने पूछा लोगों का भरोसा कैसे बहाल करेंगे क्योंकि पुलिस तो वही है जिनकी निगरानी में जेल में भी ऐसी घटनाएं हो रही है सुप्रीम कोट ने पूछा कि इनकाउंटर के केसों की मौनिटरिंग के लिए मेकनिस्म क्या है उन केसों की मौनिटरिंग कैसे की जाती है अतीक की बहान आईशा नूरी के वकील ने कहा कि अतीक अश्रफ मामले में जाच आयो का गठन किया गया है उसके बेटे असत के मामले में भी अलग जाच आयो का गठन किया गया है उनकी जाच में अब तक क्या हुआ ये बात किसी को पता नहीं है 24 फरवरी को उमेश पाल और उसके दो सुरक्षा कर्मियों की गोली मार कर हत्या कर दी गई थी उमेश पाल बियस पे विधायकर राजुपाल हत्याकांड का मुख्य गबा था इस मामले में माफिया अतीक एहमद और उसके भाई अशरफ नामजद आरोपियों में शामिल थे अतीक को एहमदाबाद की साबरमती जेल से और अशरफ को बरेली की जेल से पूछ ताच के लिए लाया गया था कोट ने दोनों की कस्टडी मन्जूर की थी 15 अपरेल 2023 को दोनों भाईयों को मेडिकल जाच के लिए प्रियागराज के कॉलविन अस्पताल लाया गया था वहां तीन हमलवरों ने अतीक अशरफ की गोली मार कर हत्या कर दी थी उससे पहले 13 अपरेल को जहासी में अतीक का बेटा अशरफ और एक गुरगा भी पुलिस एनकाउंटर में मारा गया था पुलिस अभी गुड़ू बंबाज और अतीक की पतनी की तलाश कर रही है ब्यूरो रिपोर्ट